हेलो एवरीवन, जय सिया राम। और आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कार्तिक मास में जो नवमी वाले दिन आती है आंवला नवमी, उसकी हम लोग सरल तरीके से पूजा कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, अगर आप बाहर जाके पूजा करके आए बड़े पेड़ की जिसपे आंवले के पेड़ पे फल वगैरह हो तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको मिल जाए तो आप ज़रूर करें। लेकिन अगर आपने घर पे ही पौधा लगाया हुआ है या आपके घर पे है पौधा आंवले का, तो आप घर पे सरल तरीके से पूजा कर सकते हैं। पूजा आप चाहें आंवले के वृक्ष के नीचे करके आ रहे हों या फिर आप घर पे कर रहे हों, तरीका बिल्कुल सेम ही रहेगा, सामग्री बिल्कुल सेम ही रहेगी। इसे कुछ जगह पे तो आंवला नवमी कहते हैं और कुछ जगह पे इसे अक्षय नवमी कहते हैं, लेकिन पूजा वगैरह सभी सेम रहती है। और ऐसा माना जाता है कि अगर आप अक्षय नवमी पे या आंवला नवमी पे आंवला के पेड़ की पूजा करते हैं, उसकी छाया में बैठकर कुछ भोजन करते हैं, किसी को भोजन कराते हैं, तो आपकी मनोकामना बहुत जल्दी पूर्ण होती है और भगवान विष्णु, भगवान हरि आपसे अति प्रसन्न होते हैं। तो देखिए, जब आप पूजा करेंगे तो आप जहाँ भी पूजा कर रहे हो अच्छे से आप साफ कर लें। घर पे अगर पूजा कर रहे हैं तो, तो आप अच्छे से उस पर चौका वगैरह लगा सकते हैं, गेरू से, गाय के गोबर वगैरह से अच्छे से लीप ले, अच्छे से जो है वहाँ पे अच्छे से साफ सुथरा करके सजा ले। लेकिन अगर आप मंदिर में भी पूजा करने जा रहे हैं बड़े पेड़ की भी, तो आप पहले वहाँ हो सके तो थोड़ी साफ सफाई कर लें, तो आपको देखिए उससे भी बहुत ज़्यादा पुण्य की प्राप्ति होती है। तो आप चाहे तो वहीं झाड़ू वगैरह मिल जाए तो थोड़ी झाड़ू से बुहार ले वहाँ, नहीं तो आप जितना हो सके आसपास थोड़ा सा अच्छे से जो है सफाई कर ले। उसके बाद आप चाहे आटा साथ में ले जाए, इस तरह से आप थोड़ा सा चौक पूर सकते हैं आंवले के पेड़ के नीचे, या फिर आप थोड़ा सा जो है रंगोली वगैरह बना सकते हैं। और अगर आप घर पे कर रहे हैं तो भी आप इस तरह से जो है अच्छे से लीप लें। उसके बाद आप स्वास्तिक मांड सकते हैं या इस तरह से देखिए रंगोली बना लें। मैं बहुत सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे ये देखिए इस तरह से आटे की रंगोली बनाना बता रही हूँ। आप चाहें तो जैसा मैंने बताया गेरू वगैरह से लीप सकते हैं, गाय का गोबर मिल जाए उससे लीप सकते हैं। आपको थोड़ा सा अच्छे से जो है यहाँ पे सजा लेना है। तो इस तरह से देखिए आपको जैसा आता हो, मुझे बहुत सिंपल तरीके से आता है तो देखिए मैं इस तरह से कर रही हूँ, वरना आप बहुत अच्छी अच्छी तरह से रंग बिरंगी रंगोली वगैरह बना सकते हैं, आप उस तरह से कर लीजिएगा। क्योंकि देखिए जब भी आप किसी पूजा वगैरह में इस तरह से जो है लीपते हैं, रंगोली वगैरह बनाते हैं ना, तो भगवान भी बहुत प्रसन्न होते हैं। देखिए अपने घर को सजाते हैं तो हमें कितनी खुशी मिलती है, इसी तरह से जब भगवान के घर को या भगवान की पूजा के लिए सजाते हैं तो भगवान भी उतने ही प्रसन्न होते हैं। अब देखिए थोड़ा सा मैंने चावलों का आसन देते हुए सबसे पहले अपना दिया रख लिया है और हम अपना दिया जोड़ लेंगे, क्योंकि हमारी पूजा का साक्षी हमारा दिया ही होता है। तो देखिए इस तरह से आप दिया जोड़ लें अपना। उसके बाद आप जो है इस तरीके से स्वास्तिक मान लें, रोली से, आप चाहे तो हल्दी से भी मान सकते हैं। और इस दिन जो है आंवला के दीप बना के वो भी दान किए जाते हैं, तो आप चाहें तो आंवला के दीप बना के वो भी यहीं पे दान कर सकते हैं। और वो कैसे बनाए जाते हैं उसका एक प्रॉपर वीडियो है, आपको मिल जाएगा चैनल पे, आप ज़रूर देखिएगा। और एक कमेंट मेरे पास बहुत आता है कि मैम दीपदान सुबह करना है कि शाम को करना है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि दीपदान हमेशा अंधेरे में किया जाता है। आप चाहें तो सुबह जल्दी, सुबह सूर्य उदय से पहले आप कर सकते हैं, या फिर आप शाम को जब हमारा थोड़ा थोड़ा अंधेरा हो जाए ना, जब आप कर सकते हैं।
उसके बाद देखिए अपने गमले पर आप आठ आठ टिक्की लगा ले, आठ आपको रोली से लगानी है और आठ टिक्की आपको हल्दी से लगानी है। देखिए इस दिन जो है ना आठ अंक का विशेष महत्व होता है, तो आप आठ आठ टिक्की लगाएँगे। आप गमले पे लगा ले, अपने पेड़ के ऊपर इस तरह से लगा ले, तो आप आठ आठ टिक्की करके इस तरीके से अपने गमले को सजा ले, उस पर जो है इस तरीके से आप रोली से हल्दी से आठ आठ टिक्की कर ले। अगर आपके पास स्पेस बड़ा है तो फिर आप जो है अपने हाथ में कच्चा सूत लेके आठ परिक्रमा भी कर सकते हैं हाथ में पकड़ के। या देखिए मैं यहाँ पे परिक्रमा जो है आंवले से करूंगी और मैं यहाँ पे देखिए इस तरीके से कच्चे सूत को आठ बार लपेट दूंगी। इसको भी आपको आठ बार ही लपेटना है। परिक्रमा आप चाहें तो बढ़ा सकते हैं, आप चाहें तो 108 भी कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे आठ बार अपना जो है कलावा लपेट दिया है। आप चाहें तो कच्चा सूत भी ले सकते हैं। उसके ऊपर भी मैं अच्छे से जो है हल्दी से रोली से तिलक कर लूँगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से तिलक कर लिया है। और अगर आप चाहें तो आप पूरा हाथ में कलावा लेके थोड़ा सा पेड़ में अटका दीजिए और उसके बाद 108 या जितनी भी आपकी यथाशक्ति हो उस हिसाब से आप जो है परिक्रमा भी कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने फूल वगैरह अर्पण कर दिए हैं, अपने दिए का पूजन कर लिया है, आंवला में फूल अर्पण कर दिए हैं। तो अगर आपको फूल मिल जाए तो आप फूल ज़रूर से अर्पण करें, नहीं तो आप फूलों को स्किप कर सकते हैं। उसके बाद देखिए हम थोड़ा सा जल सींच देंगे हमारे जो पौधा है आंवले का उसके अंदर। तो इस तरह से मैंने जल सींच दिया है। उसके बाद देखिए मैं यहाँ भोग लगा रही हूँ। हो सके तो आप पताशे ज़रूर से रखें भोग में, और वरना उसके अलावा आप कुछ भी मिठाई वगैरह रख सकते हैं, लेकिन पताशे बहुत ज़्यादा शुभ माने जाते हैं किसी भी पूजा में। तो अगर आपको मिल जाए तो आप पताशों का भोग लगाएं, मिठाई का भोग लगाएं। पीले रंग की मिठाई मिल जाए विष्णु हरि के लिए तो वो बहुत अच्छी रहती है, आप उसका भोग लगा लें। इसके बाद हम परिक्रमा करेंगे। तो देखिए आप कोई बर्तन वगैरह रख लें अपने गमले में, उसी में आप जो है एक आंवला रखते रहें और उसके बाद परिक्रमा करते रहें, एक आंवला रखते रहें और परिक्रमा करते रहें। तो आप चाहें तो आठ तो कम से कम लगाएं ही लगाएं आप आंवले की परिक्रमा, और चाहें तो 108 या तीन सौ पैंसठ जितनी आपसे बन पड़े उतनी परिक्रमा आप कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे आठ परिक्रमा कर रही हूँ, आठ आंवले मैं रखती रहूँगी, मैंने पहले ही गिन लिए हैं, और परिक्रमा लगाती रहूँगी। अगर आप पहले से ही कोई भी चीज़ निकाल लेते हैं गिनती की और उसके बाद परिक्रमा करते हैं तो आपको जो है परिक्रमा के समय पर जो है मंत्र बोलने के लिए जो है गिनती का ध्यान नहीं रखना पड़ता है। आपकी गिनती पहले से ही हुई हुई है, बस आप अपना मंत्र बोलेंगे और परिक्रमा करते रहेंगे तो कोई गलती भी नहीं होती है। देखिए उसी तरह से आप पूरी परिक्रमा कर लें। इसके बाद जो ये आंवले हैं ये आपको खुद बिल्कुल भी नहीं खाने हैं, ये आपको दान करने हैं। परिक्रमा करने के बाद जो भी चीज़ आप परिक्रमा करते हैं ना उसे आप दान करते हैं। उसके बाद देखिए मैं कुछ दक्षिणा ज़रूर से चढ़ा दूंगी। उसके बाद हम देखिए हाथ में कुछ दाने ले लेंगे और यहीं पर बैठकर आंवले के पेड़ के नीचे या पास बैठकर हमें पहले कथा सुननी है आंवला नवमी की। देखिए कथा का वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगा, उसे भी आप ज़रूर देखिएगा। तो पहले हम यहीं पर बैठ के कथा सुनेंगे और फिर ये कथा सुनने के दाने हम यहीं पर चढ़ा देंगे आंवला के पेड़ में। उसके बाद आप क्षमा याचना कर लें कि अगर हमसे कोई भूल हुई हो, त्रुटि हुई हो तो हे भगवान अपने बालक समझ के हमें माफ़ कर देना। उसके बाद आप अपने पेड़ को चुचकार लें, उससे गले मिल लें। अगर पेड़ बड़ा है और आप मिल सकते हैं तो गले मिल लें, और अगर आपका पेड़ बड़ा है तो आप उसके ऊपर जो है पीले रंग का कोई वस्त्र, अंगोछा वगैरह भी चढ़ा सकते हैं वस्त्र के रूप में, या फिर आप कलावा चढ़ा दें।
तो देखिए, इस तरह से बहुत सरल तरीके से आप पूजा कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने बताया, जो भी कोई बड़ा रिश्ता हो, कोई बुज़ुर्ग हो, बड़े हों आपसे, या फिर आप मंदिर में जाके ये आंवले दान करके आ सकते हैं। आज के दिन आपको आंवले के पेड़ से आंवले बिल्कुल नहीं तोड़ने हैं। कुछ लोग ये गलती करते हैं कि जहाँ बैठकर पूजा करें ना, वहीं से आंवले तोड़ लेते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना, उसका बहुत दोष लगता है, पाप लगता है। और अगर ऐसी सुविधा है और आप बना सकते हैं तो आंवला के वृक्ष के नीचे आज के दिन खाना भी बनाया जाता है और उसके बाद उसे खाया भी जाता है। तो देखिए, आजकल इतना तो पॉसिबल नहीं है कि वहीं पर बनाया जाए, लेकिन हाँ, हम खा सकते हैं। तो आप घर से कुछ ज़रूर बना के लेके जाएं। आप कुछ भी घर से पराठा, पकौड़े, पूरी वगैरह बना के ले जाएं, हलवा ले जाएं, नहीं तो आप वहाँ पे फ्रूट खा सकते हैं बैठ के कुछ, बस आंवला मत खाइएगा। कोई मिठाई खा सकते हैं। और हो सके तो अपने साथ अगर आप किसी को लेके गए हैं या वहाँ आपको कोई मिल जाए तो उन्हें भी वहीं बिठा के प्रसाद दे के वहीं बिठा के खिलाएं, और इससे आपका जो है दान भी हो जाएगा। और आंवला के पेड़ के नीचे बिठा के अगर ब्राह्मण को भोजन कराया जाए आंवला नवमी वाले दिन तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। तो अगर हो सके तो आप वहाँ बैठ के खाएं भी कुछ थोड़ा बहुत और खिलाएं भी। और अगर आप घर पे ही पूजा कर रहे हैं तो भी आप अपने गमले के पास बैठकर ज़रूर आज के दिन कुछ खाएं, अपने बाकी सदस्यों को भी बिठा लें घर के, तो आप ज़रूर खाएं। और ये जो दक्षिणा आपने चढ़ाई है, अगर आप बाहर पूजा करके आ रहे हैं पेड़ के नीचे तो, तो आप वहीं छोड़ के आएंगे मंदिर वगैरह में, तो वहाँ पे कोई भी जो है उठा लेगा इसे। और अगर आप घर पे पूजा कर रहे हैं तो आप बाद में इसे किसी आंवले के पेड़ पे चढ़ा सकते हैं, मंदिर में दे के आ सकते हैं, या फिर आप जो है इसे गौशाला में दान कर सकते हैं। तो इसे आपको जो है दान करना होता है। तो देखिए, इस तरह से आप बहुत सरल तरीके से आंवला नवमी वाले दिन या अक्षय नवमी वाले दिन पूजा कर सकते हैं। और आंवला दीपदान आप कैसे करेंगे उसकी वीडियो चैनल पे है, ज़रूर देखिएगा। और अगर वीडियो पसंद आए, चैनल अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और कमेंट बॉक्स में जय सिया राम ज़रूर लिख दें। जय सिया राम।